दोस्तो नमस्कार मैं हूँ डाक्टर प्रखलाद प्रशाद दोस्तो मैं करीव करीव तीन महिने के बाद यूट्यूब यान पर आ रहा हूं क्योंकि मेरे बीच में कुछ मेरे शेहत कड़बड हो गई थी इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था तो दोस्तों आप लोस मैं छमा चाहता हूं एलाइची के फायदे बताओंगा इसके फायदे सुन के आप लोगों के पैरोश परने जमिन कह सकत जाएगी इलाइची मर्दी नहीं अवरत के लिए दोनों के लिए इतने गुणुकारी और लाबकारी चीज है इसके फैदे आप लोग ध्यान से सुनेंगे और वीडियो में अंडे तक बने रहेंगे का और दोस्तो नए ब्लीबर से रिकवेह रिक्वेस्ट heck की दोस्तों आप लोग वीडियो देख्के चले जाता है अंटब करते हैं सबस्क्राइब नहीं करते हैं आप लोग ज़िए एक इलाइची डेली खाया जाए तो यह अती स्वास्त बर्धक, कामुख बर्धक, इम्मुनिटी बर्धक होती है यह सुपाच है, खाना को अराम से पचाती है, गयस नहीं बने देती है दोस्तों, इलाइची ऐसे भी मुख दुर्गंद को दूर करता है, तमाम लोग खाना खाने को बाद इलाइची खाते है लोग चाय में डाल के इलाइची पीते हैं, क्योंकि इसके बहुत सारे और सधिय गूने फाय दे पाय जाते है जदि इलाइची हम बिस्तरी करने से पहले, एक इलाइची या एक घंटा पहले खाया जाते है, धाती को गड़ा करता है, टाइमिंग को बढ़ाता है दोस्तों, इलाइची का तास्री ठंडा होता है थोड़ी खाने में कड़वा लगता है, लेकिन बहुत दिया और सधिय गूने से भरपूर होता है, इसमें एंटियोक्सिडेंट, बिटैन बी कमपलेक्स, परत मत्रह मिन्रेल्स, और सधिय गून का ही मत्रह में पाय जाते है यह इन फर्टिलेटी को भी दूर करता है और अटों के लिए भी समान गुनकारी है, यदि और अटों को खुखने लगता है, खाना हजम नहीं होता है, पिट में गुरूर के अवाय आती है और अटों के लिए लेची खा सकती है, पिट के लिए बहुत ही लापकारी है, भूट को बढ़ाता है, खाने के रूची को बढ़ाता है घर्वती और अटों के लेची खा सकती है, कोई नुकसान ने, इसाइटी पक्त नहीं है बुढे और जवान सब खा सकते हैं इसको इसके फैयदे उठा सकते हैं दोस्तों सबसे बड़ी इसके फैयदे ने किया हर थरा से आपके स्वास के इस्टिकोन से अनकूल है इम्मूनिटी को बूश्ट करता है ताकत बढ़ाता है जोस्खरोस बढ़ाता है खाने उरुची करते हैं समझ गए तब लाइचीव खाएं और फैदा उठाएं कि आप लोग मेरा सला अच्छा वर्यूंट जब्सक्राइब करना जैंद जय भारत